इसके बाद बुद्वान के इनोने हैं किर्दि मुख जी मारा यह मास का भोजन करते थी, उनकी कथा शीमा पुरान में आदी, एक बार इनको भूक लगी थी, इनोंने शंचर जी रुखा कि मुझे मास खाना है, शंचर जी बोले कि तुम दूसरों का मास खाते हो, दूसरों को कश्ट परचाते होते, तभी अपना माथ खाते हैं, तुम्हें कितना कश्ट होगा। शंकरजी के आगया पादर के इन्होंने अपनी शरीर को खा लिया। केवल मुख मचा तो शंकरजी ने रोग दिया कि आज के बाद तुम्हें मुख की ही पुजा होती है, तना में काद किर्थी मुख, इनकी पुजा करने से किर्थी प्राप्त होती है। ओजशमे तहचम आत्मा जमे तनुशमे सर्मचमे बर्मचमे इंगा।